अब हम और भी ग्लैंड की बात करते हैं, जो गोनेट्स हैं, गोनेट्स यानी जनन अंग हैं, रिप्रोडक्टिव सिस्टम के जो मुख्य अंग होते हैं, टेस्टिस एंड ओवरी होते हैं, ये भी एंडोक्राइन ग्लैंड, उनकी कुछ कोशिकाएँ जो एंडोक्राइन ग्लैंड की तरह हार्मोन का सिक्रेशन करती हैं। तो पहले हम देखते हैं टेस्टिस को। टेस्टिस आप जानते हैं मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का एक मुख्य अंग है, जहां जिसका मुख्य काम होता है स्पर्म का बनाना, यानी शुक्राणुओं का बनना, वो इसी अंग में ही होता है। तो ये इस इस अंग की यानी टेस्टिस की कुछ कोशिकाएं इंटरस्टिशियल सेल्स हैं जो एंडोक्राइन ग्लैंड के सेल्स की तरह काम करती हैं और हार्मोन का सिक्रेशन करती हैं, वो हार्मोन एंड्रोजन कहलाता है। इस एंड्रोजन हार्मोन में टेस्टोस्टेरोन एंड एंड्रो स्टेरॉन जो है हार्मोन होता है। एंड्रोजन हार्मोन की सक्रियता से ही लड़कों में जो द्वितीयक लैंगिक लक्षण यानी सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स हैं उनका विकास होता है, जैसे दाढ़ी मोछ का आना है, आवाज़ में भारीपन है, पेशियों का सुगठित होना या स्पर्म सेल का बनना, ये सब जो है टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की सक्रियता के कारण होता है। अगर सोचिए ये हार्मोन कम स्रावित हो रहा है या उसकी मात्रा बहुत कम हो गई है, तब क्या होगा? तो निश्चित रूप से ये लक्षण जो है उनका विकास नहीं हो पाएगा। और यदि अब हम फीमेल की बात करते हैं तो फीमेल में रिप्रोडक्टिव सिस्टम में ओवरी या अंडाशय जो है वो मुख्य अंग होता है, जिसका काम क्या होता है, एग्स का बनाना या ओवम का बनना होता है। तो इसकी भी कुछ सेल्स हैं, फॉलिकल सेल्स हैं जो एंडोक्राइन सेल्स की तरह काम करती हैं, यानी इनमें हार्मोन का सिक्रेशन होता है। इनमें तीन तरह के हार्मोन्स की हम बात करते हैं, जैसे एस्ट्रोजन है, प्रोजेस्ट्रॉन है और रिलैक्सिन हार्मोन है। एक और हार्मोन ऑक्सीटोसिन या रिलैक्सिन, रिलैक्सिन या ऑक्सीटोसिन एक ही बात है। तो ये हार्मोन का सिक्रेशन होता है। तो एस्ट्रोजन की बात करते हैं तो एस्ट्रोजन हार्मोन जो है ये भी सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स का विकसित होना इस पर डिपेंडेंट रहता है, यानी ये हार्मोन सीक्रेट होते हैं, एक प्रॉपर समय पर ये सीक्रेट होते हैं, जिसके कारण इन लक्षणों का विकास होता है। वो लक्षण क्या-क्या है, जैसे प्रजनन अंग है, यूट्रस है, वेजाइना है, क्लाइटोरिस है, इनका विकास होता है। और फिर वसा का जमाव होता है शरीर में और रजोधर्म यानी मासिक धर्म स्टार्ट हो जाता है, स्तनों का विकास होता है। तो ये कुछ सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स हैं जो एस्ट्रोजन हार्मोन की उपस्थिति के कारण ही होते हैं। दूसरा प्रोजेस्टेरोन हार्मोन है, तो ये गर्भावस्था के समय इसका गर्भावस्था के समय इसका सिक्रेशन होता है। और एक और हम रिलैक्सिन हार्मोन की बात करते हैं। रिलैक्सिन हार्मोन जो है जब डिलीवरी होती है यानी बच्चे का जब जन्म होने वाला होता है उस समय प्रसव के समय ये हार्मोन काफ़ी एक्टिव रहता है या कहना चाहिए सिक्रीट होता है काफ़ी मात्रा में, जिसके कारण जो प्रसव या डिलीवरी कहते हैं वो आसान हो जाता है। तो इस तरह से हमने ये टेस्टिस और ओवरी, ये जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं, वो भी एक एंडोक्राइन ग्लैंड की तरह काम करते हैं, यानी उनमें से भी हार्मोन सीक्रेट होते हैं जो पर्टिकुलर एक काम करते हैं। अब हम एक और ग्लैंड की बात करेंगे, पिट्यूटरी ग्लैंड, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी हमने जितनी भी ग्लैंड की बात की, इन सब का नियंत्रण, ऐसा नहीं है कि ये सारे अपने स्वनियंत्रित होकर काम करती हैं, सबके ऊपर कोई ना कोई एक ऊपर नियंत्रक होता है। तो इन सारी ग्लैंड्स के ऊपर भी एक नियंत्रक है, यानी कंट्रोलर है, वो होती है पिट्यूटरी ग्लैंड। ये पिट्यूटरी ग्लैंड जो है ये बहुत सारे हार्मोन का सिक्रेशन करती है और इनका सिक्रेशन ही बाकी और जो भी हमने अभी ग्लैंड्स की बात की, वो कब कितनी मात्रा में किस समय सिक्रेट करेंगी, उसका कंट्रोलर वो पिट्यूटरी ग्लैंड होती है। तो पिट्यूटरी ग्लैंड के द्वारा ऐसे कौन-कौन से हार्मोन सिक्रेट किए जाते हैं उसको हम देखते हैं। तो सारी ग्रंथियों का नियंत्रण जो है, एक ग्रंथि पीयूष ग्रंथि जिसको कहते हैं, पिट्यूटरी ग्लैंड कहते हैं, जो ब्रेन में आप देख रहे हो ये पाई जाती है, उसके नियंत्रण से ही सारी ग्रंथियां जो है वो नियंत्रित रहती हैं। सबसे ज़्यादा हार्मोन आप देख रहे हो इससे ही नियंत्रण सिक्रेट होते हैं। पहले हम बात करते हैं सोमेटोट्रोपिक हार्मोन की, जो शारीरिक वृद्धि एवं विकास को नियंत्रित करने वाला जो ग्रोथ हार्मोन है वो इसके द्वारा नियंत्रित होता है कि ग्रोथ हार्मोन कितना बॉडी में सिक्रेट होगा, कौन-कौन सी सेल्स में जाएगा, कितनी मात्रा में जाएगा, उसका नियंत्रण इसके द्वारा होता है। फिर एलएच आप देख रहे हो, लैक्टोजेनिक हार्मोन है, ये दूध पिलाने वाली जो माताएं हैं उनमें दूध का निर्माण जो है वो इस एलएच हार्मोन के कंट्रोल में रहता है और ये कहाँ पर है, पीयूष ग्रंथि के द्वारा सिक्रेट हो रही है। फिर गोनेडोट्रोपिन हार्मोन देख रहे हो, इनका भी उत्पादन इस तरह से नियंत्रण में होता है कि शरीर में टेस्टोस्टेरोन की मात्रा जो है वो स्थिर बनी रहे। तो ये गोनेडोट्रोपिन हार्मोन रहते हैं जिसमें टेस्टिस एंड ओवरी से जो स्रवित होने वाले हार्मोन हैं वो कब किस समय कितनी मात्रा में सीक्रेट होंगे उनका नियंत्रण जो है इस, इस गोनेडोट्रोपिन हार्मोन के पास रहता है। ACTH देख रहे हो, एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन है, ये एड्रिनल ग्लैंड के द्वारा स्रवित होने वाले हार्मोन को नियंत्रित करता है। फिर हम TSH देख रहे हैं, ये थायराइड ग्लैंड की क्रियाशीलता को नियंत्रित करता है। DH हम देख रहे हैं डायबिटोजेनिक हार्मोन है, ये कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म को नियंत्रित करता है और ये इंसुलिन के विपरीत कार्य करता है, इसलिए इसको जो है हम मास्टर ग्लैंड भी कहते हैं। ऐसे तो देखा जाए इसके ऊपर भी, यानी एड्रिनल ग्लैंड पे जो ये सीक्रेट हो रहे हैं हार्मोन, इस पर भी एक और का कंट्रोल होता है जिसको हाइपोथैलेमस कहते हैं। तो ओवरऑल देखा जाए तो हाइपोथैलेमस जो है पिट्यूटरी ग्लैंड के द्वारा स्रावित होने वाले हार्मोन को कंट्रोल करता है। पिट्यूटरी ग्लैंड जो है और अन्य ग्रंथियों के द्वारा स्रावित होने वाले हार्मोन का कंट्रोल करती है। अब सबसे बड़ी बात, जो हार्मोन कब कैसे स्रावित होगा, उसका नियंत्रण कैसे होगा, वो भी एक इम्पॉर्टेंट बात है जिसको हमें समझना ज़रूरी है। तो कई बार ये क्वेश्चन आता है कि मास्टर पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि क्यों कहा जाता है, तो आप इसका आंसर दे सकते हो कि बहुत सारे हार्मोन्स सीक्रेट होते हैं और जो दूसरी अन्य ग्रंथियों पर कंट्रोल इसका होता है, तो इसलिए इसको मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। तो बच्चों, हमने बहुत सारे एंडोक्राइन ग्लैंड्स के द्वारा कौन से हार्मोन सीक्रेट होते हैं, उनका काम क्या है, कैसे होता है, इसको हमने देखा। अब हमें ये बात समझना ज़रूरी है कि हार्मोन्स का स्रवण जो है वो कैसे कंट्रोल होता है, कितनी मात्रा में इसका सिक्रीशन होगा और इसका हार्मोन सिक्रीशन की दर कब कम होगी या कब बंद होगी। तो ये एक फीडबैक कंट्रोल होता है या उसके सिक्रीशन के दर को जो है उस पर कंट्रोल किया जाता है। तो ज़रूरी है कि हार्मोन जो है शरीर की आवश्यकता के अनुसार ही ये स्रावित होता रहता है और कभी वातावरणीय यदि कुछ परिवर्तन हो रहे हैं तो उसके अनुसार भी इसकी जो मात्रा है वो घटती बढ़ती रहती है। तो इसकी मात्रा कब कितनी रहेगी उसको हमें समझना होगा। तो देखा जाए तो हार्मोन्स जिन ग्रंथियों के द्वारा स्रावित हो रहे हैं और टारगेट सेल तक पहुंच रहे हैं, तो वैसे तो देखा जाए इनकी हमेशा जो है रेट जो है वो हमेशा ज़्यादा रहता है, रक्त में इसकी मात्रा जो है वो अधिक रहती है। लेकिन जैसे ही आ, मतलब टारगेट सेल्स के द्वारा इसका उपयोग कर दिया कर लिया जाता है तो फिर रक्त में इसकी मात्रा कम हो जाती है और फिर ग्रंथियों के द्वारा इसके स्रवण को प्रेरित किया जाता है। तो इस तरीके से हार्मोन जो है टारगेट सेल के ऊपर, उसके कार्यकी पर, उसकी फिजियोलॉजी पर कंट्रोल करता है और टारगेट सेल्स जो हैं वो हार्मोन के सिक्रीशन पर कंट्रोल करती है। इस तरह से दोनों जो हैं एक दूसरे को कंट्रोल करते हैं। दो फैक्टर जो हैं विपरीत दिशा में एक दूसरे को कंट्रोल कर रहे हैं, इसी को फीडबैक कंट्रोल करते हैं कहते हैं। अब एक एग्जाम्पल के जरिए हम इसको समझने का प्रयास करते हैं। जैसे हम जानते हैं कि जब किसी हार्मोन टारगेट सेल में इनका सक्रिय उपयोग करने लगता है, मतलब जब हार्मोन का जो टारगेट सेल है वो इसका फटाफट उपयोग करने लगेंगी तो रक्त में इसकी मात्रा कम हो जाएगी और ग्रंथियों से इसका सिक्रेशन जो रेट है वो बढ़ जाएगा।
तो एक एग्जाम्पल जैसे हम देखते हैं कि इंसुलिन हार्मोन हम जानते हैं, ग्लूकोज जो है वो क्या श्वसन की प्रक्रिया के द्वारा कोशिकाएँ इस ग्लूकोज का उपयोग करती हैं, रक्त में ग्लूकोज रहता है तो इस ग्लूकोज से उसका उपयोग करके ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया होती है और ऊर्जा उत्पादन होता है। ये सब हम प्रक्रिया को जानते हैं कि ये ग्लूकोज जो है रक्त में इसकी एक निश्चित मात्रा का बने रहना बहुत ज़रूरी है। जब कभी आप तो अभी छोटे हैं, आपको कभी ऐसे प्रॉब्लम नहीं आई होती है, लेकिन जैसे चालीस की उम्र के बाद बोलते हैं ना ब्लड शुगर टेस्ट कराना है, तो वो फास्टिंग में कराने जाते हैं। जब कोई पैथोलैब में टेस्ट कराने गए तो उनके रिजल्ट्स आते हैं, तो जो सामा मतलब जो रेंज है, एक नॉर्मल रेंज की जो बात की जाती है वो 80 से 100 मिलीग्राम पर 100 एम एल ब्लड की बात की जाती है कि उसमें 80 से 100 मिलीग्राम ये ग्लूकोज का लेवल होना चाहिए। तो यदि इससे ज़्यादा या कम हो जाता है, तो हमने ज़्यादा की बात की थी, पहले हमने डायबिटीज़ बीमारी की भी बात की थी। तो ये इतनी मात्रा बने रहने के लिए क्या ज़रूरी है कि इंसुलिन का स्रवण कहाँ हो रहा है? पैनक्रियाज में हो रहा है। पैनक्रियाज से ये इंसुलिन हार्मोन का प्रोडक्शन हो रहा है जो रक्त के जरिए सारी कोशिकाओं में पहुंच गया। अब सारी कोशिकाओं को इस इंसुलिन हार्मोन के द्वारा प्रेरित किया जाता है कि रक्त में से ग्लूकोज को वो ले लें और ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन करके उससे ऊर्जा का उत्पादन करें। तो इंसुलिन जो है सारी कोशिकाओं को उस ग्लूकोज को लेने के लिए प्रेरित करते रहता है ताकि रक्त में इसकी मात्रा जो है वो जो एक नॉर्मल रेंज है वो बनी रहे। लेकिन जैसे ही मान लो इसकी मात्रा कम हो रही है, ब्लड में इस शुगर की यानी ग्लूकोज की मात्रा कम हो रही है, तब क्या होगा, इंसुलिन का स्रवण जो है वो कम हो जाता है। इंसुलिन का स्रवण कम होगा तो वो दूसरी कोशिकाओं को भी प्रेरित नहीं करेगी कि वो ग्लूकोज को ले, क्योंकि ऑलरेडी रक्त में ब्लड कम हो गया है। तो जो एक नॉर्मल रेंज है वो बनी रहना, बने रहना चाहिए। और इसका कंट्रोल हम देख रहे हैं कौन हार्मोन कर रहा है, इंसुलिन हार्मोन कर रहा है। इंसुलिन हार्मोन तो कर रहा है, लेकिन हमने फिर देखा कि उसका सिक्रिशन या उसका जो स्रवण है वो किस पर डिपेंडेंट है, कोशिकाओं के द्वारा ग्लूकोज के लेने या न लेने पर, उनकी निर्भरता पर डिपेंड करता है कि यदि वो लेने लगती हैं तो वो कम होने लगेगा, कम होने लगेगा तो फिर इंसुलिन का स्रवण कम हो जाएगा, कम हो जाएगा तो फिर वो ग्लूकोज को नहीं लेंगी। तो इस तरीके से ये फीडबैक कंट्रोल जो है चलता रहता है। तो बच्चों, हमने दो तरीकों से हमारे शरीर की जो समन्वय व्यवस्था है उसको देखा।
एक हमने देखा कि तंत्रिका कोशिकाओं के द्वारा उसमें तंत्रिका कोशिकाओं के साथ मेरुरज्जु और ब्रेन भी शामिल था। इन तीनों के ज़रिए हमारे शरीर की व्यवस्था यानी कंट्रोल कैसे होता है उसको हमने देखा। फिर हमने देखा कि ऐसे रासायनिक पदार्थ हार्मोन है, हार्मोन जो एंडोक्राइन ग्लैंड सीक्रेट करती हैं, उसके द्वारा भी हमने कई सारी प्रक्रियाओं को या क्रियाएँ कैसे उस पर कंट्रोल होती हैं उसको भी हमने देखा। इस तरीके से देखा जाए कि इन दोनों के ज़रिए हमारा शरीर जो है समन्वित, व्यवस्थित और नियंत्रित ढंग से जो है वो सारी प्रक्रियाएँ जो हैं वो संचालित होती हैं। अब एक और महत्वपूर्ण बात करते हैं कि हार्मोन की जब हम बात कर रहे हैं, जिसमें पिट्यूटरी ग्लैंड की बात करें, पिट्यूटरी ग्लैंड जो है जिसको मास्टर ग्लैंड कह रहे हैं, ये कहाँ पर है? ये ब्रेन में है। तो इसका भी कंट्रोल कौन रखेगा? ब्रेन रखेगा। ओवरऑल देखा जाए तो सारी व्यवस्था का कंट्रोल कौन कर रहा है? ब्रेन कर रहा है। चाहे तंत्रिका कोशिकाओं के द्वारा सूचनाओं का आवागमन हो रहा है या फिर हार्मोन्स के द्वारा, रसायनों के द्वारा शरीर का समन्वय हो रहा है या नियंत्रण हो रहा है, तो ओवरऑल कंट्रोल जो है ब्रेन के पास ही रहता है। तो इस तरीके से हमने कंट्रोल एंड COORDINATION में देखा कि किस तरीके से ये रसायनों के द्वारा और तंत्रिकाओं के द्वारा जो है समन्वित रूप से ये सुचारू ढंग से हमारा शरीर जो चलता रहता है। अब बात करते हैं कि हमने अभी जंतुओं में देखा या मनुष्यों में देखा, क्या पौधों में भी इस तरीके का कंट्रोल एंड COORDINATION होता है क्या? तो पौधों में ऐसे सूचनाओं का आवागमन तो होता ही है। कुछ ऐसे ही, कुछ ऐसी प्रक्रियाएँ आपने देखी होंगी कि जैसे आप अक्सर देखते हो कि सुबह फूल खिलते हैं, लेकिन आपने ये भी देखा होगा कि कुछ ऐसे पौधे हैं जिसमें फूल जो है रात को खिलते हैं, जैसे रात की रानी है। ऐसे ही हम छुई मुई की हमने पाठ के शुरुआत में भी बात की थी कि छुई मुई को जैसे हम टच करते हैं उसकी पत्तियाँ बंद होने लगती हैं, या इमली की पत्तियाँ जो है शाम को जो है वो बंद होने लगती हैं। या फिर आपने सूरजमुखी का देखा है कि वो सुबह के समय वो सूरज की दिशा की तरफ उसका मुड़ना हो जाता है। तो इस तरीके से कुछ प्रक्रियाएँ हैं, या बेल जो है किसी का सहारा लेकर वो ऊपर बढ़ती जाती हैं। तो इनमें कुछ न कुछ ऐसे सूचनाएँ का आवागमन होता है जिनके जरिए जो है वो प्रक्रियाएँ होती हैं। हालाँकि इन पादपों में पाए जाने वाले ये रसायन विशिष्ट होते हैं जिनको हार्मोन ही कहते हैं, लेकिन ये हार्मोन जो है पादप हार्मोन से, जंतु हार्मोन से ये अलग होते हैं। यानी जंतुओं के हार्मोनों की अभी हमने जितनी भी बात की है, केमिकली यानी कहना चाहिए स्ट्रक्चरली जो है वो पादप हार्मोन उनसे अलग होते हैं। अब एक एक्सपेरिमेंट से इसको समझने का प्रयास करते हैं। तो आपने चार्ल्स डार्विन का नाम सुना है।
आपकी कक्षा के पहला अध्याय जो है उसके बारे में, चार्ल्स डार्विन के बारे में आपने पढ़ा। उन्होंने इवोल्यूशन थ्योरी दी थी। इवोल्यूशन यानी विकास का सिद्धांत दिया था, किस तरीके से जीवों का विकास होता है। तो उनके ही पुत्र फ्रांसिस डार्विन ने ये प्रयोग किया था। सभी वैज्ञानिकों का मानना था कि पौधों में होने वाली जैविक प्रक्रियाओं में उद्दीपकों की प्रतिक्रियाओं का अध्ययन वैज्ञानिक कर रहे थे और पौधों में उद्दीपनों को ग्रहण करने वाले अंग और जो के, केंद्र में जो प्रभावित होते हैं अंग, उन दोनों के बीच जो है सूचनाओं का आवागमन होता है और उन अंगों के बीच जो है सूचनाओं का प्रवाह होता है। और ये एक्सपेरिमेंट से इसको और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं कि किस तरीके से ये सूचनाएँ इन तक पहुँचती हैं। ये आप जैसे चित्र देख रहे हो, आप इसमें पहला वाला हिस्सा जैसे देख रहे हो, ये तना जो है वो लाइट की तरफ यानी प्रकाश की तरफ वो मुड़ जाता है। दूसरा आप देख रहे हो कि उसका सिर कटा हुआ है, मतलब जो तना है उसका ऊपरी सिरा को काट दिया गया है, वो है। तीसरा आप देख रहे हो कि उसमें अपारदर्शी टोपी लगा दी गई है जिससे उसका ऊपरी सिरा को ढक दिया गया है। चौथा आप देख रहे हो कि पारदर्शी कोई टोपी है, उससे उसका ढका ढक दिया गया। पारदर्शी का मतलब है कि अब उसमें लाइट जो है यानी सूर्य की जो प्रकाश है वो उसके अंदर जा रही है, इसलिए वो पारदर्शी कहा जा रहा है। नेक्स्ट वाला देख रहे हो कि अधिकांश निचला भाग जो है वो अपारदर्शी आवरण से ढका हुआ, लेकिन ऊपर जो है वो खुला हुआ है, यानी उसमें सूर्य का प्रकाश जो है वो आ रहा है। तो इस प्रयोग में देखकर कुछ क्वेश्चन भी दिए गए हैं कि कुछ हिस्से जो हैं वो प्रकाश की तरफ मुड़े हुए क्यों दिखाई दे रहे हैं और कुछ नहीं दिखाई दे रहे हैं। तो कौन-कौन से जो है वो प्रकाश की तरफ ग्रोथ कर रहे हैं या उनकी तरफ वो वृद्धि कर रहे हैं। तो पहला जैसे हम देख रहे हैं कि जिसका सिरा जो है वो प्रकाश की तरफ मुड़ा हुआ है, फिर आप देख रहे हो दूसरा कटा हुआ है, तीसरे में अपारदर्शी टोपी लगा हुआ है, चौथे में भी आप देख रहे हो फिर उसका तना जो है सूर्य के प्रकाश की तरफ मुड़ गया है, और पांचवा भी आप देख रहे हो सूर्य के प्रकाश की तरफ है। इसका मतलब है कि इन अध्ययनों से वैज्ञानिकों ने ये पता लगाया कि पौधे के तने के शीर्ष भाग पर यदि प्रकाश लगातार मिलता रहता है तो उसके विपरीत दिशा की कोशिकाएं में ऐसी सूचना मिलती है जिससे उसके प्रविभाजी कोशिकाओं में उसको विभाजन करने की सूचना मिलती है, जिससे प्रविभाजी कोशिकाएं तेजी से विभाजन करने लगती हैं।
ये वाला एक्सपेरिमेंट आप याद करें, कक्षा नौवीं में भी आपने किया था कि जब हम चने के जो उसमें प्रांकुर हो जाता है या उसमें जर्मिनेशन आ जाता है, तब हमने कुछ सिरों को काट दिया गया था और चार पांच दिन जब उसका लगातार अध्ययन किया जाता है तो जो सिर, सिरा जिसका नहीं कटा हुआ था वो लगातार वृद्धि करते हैं, क्योंकि वहाँ पर शीर्ष स्थल पर, तने के शीर्ष या रूट के भी शीर्ष स्थल पर प्रविभाजी कोशिकाएं पाई जाती हैं, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू पाए जाते हैं जो तेजी से वृद्धि करते हैं या विभाजन करते हैं। तो यहाँ पे बात समझ गए कि यदि प्रकाश लगातार मिल रहा है तो विपरीत दिशा में एक सूचना मिल रही है वहाँ की कोशिकाओं को, प्रविभाजी कोशिकाओं के वृद्धि करने के लिए या विभाजन करने के लिए। विभाजन करेंगे तब वृद्धि होगी। तो इस तरीके से ये फिर पता लगा कि पौधों में विशेष रासायनिक पदार्थों के रूप में सूचनाओं का आदान प्रदान होता है। ये विशेष रसायन पदार्थ जो है वो हार्मोन्स कहलाते हैं, जिनको प्लांट हार्मोन, पादप हार्मोन कहते हैं। अब कुछ प्रक्रियाएं को देख लेते हैं, जैसे स्टोमेटा का खुलना या बंद होना, पत्तियों का गिरना है, उनके कोशिकाओं की विभाजन दर का बढ़ना है, फूलों का खिलना है, फलों का पकना है या कलिकाओं की वृद्धि होना। तो इस तरीके से ये जो ये जो क्रियाएं, जैविक क्रियाएं पौधों में हो रही हैं, इन सब में कोई ना कोई हार्मोन्स का रोल है। हार्मोन्स के कारण सूचनाएं मिलती हैं, सूचनाओं के कारण ये सारी प्रक्रियाएं होती हैं। तो जिस तरीके से हमने जंतुओं में हार्मोन्स की बात की थी, अब इस तरीके से हार, पौधों में भी कोई से कुछ हार्मोन पाए जाते हैं। वो हार्मोन कौन से होते हैं और क्या काम करते हैं, इसको हम देखेंगे। तो अब प्लांट हार्मोन की बात करते हैं। कुछ हार्मोन जैसे ऑक्सिन है, जिब्रेलिन है, साइटोकाइनिन है, एथिलीन है, एब्सिसिक एसिड है। तो ऑक्सिन जो है, इसका काम क्या है, ये कोशिकाओं की वृद्धि में सहायक होता है। अभी जैसे हमने एक्सपेरिमेंट की बात की ना कि पौधा का जो तना है वो सूर्य की दिशा की तरफ मुड़ जाता है, तो ये फोटोट्रोपिज्म भी इसको कहते हैं। तो वहाँ पर टिप में कौन सी मेरिस्टेमेटिक सेल्स हैं और वहाँ पर ऑक्सिन हार्मोन होता है जो ये उसकी लंबाई में या उसकी ग्रोथ में या उसकी वृद्धि में ये सहायक होता है। तो ये तने, जड़, पत्तियों, फलों की कोशिकाओं में उसकी वृद्धि में ये सहायक होता है ऑक्सिन हार्मोन। दूसरा जिब्रेलिन है, ये भी तने की कोशिकाओं के विभाजन को प्रेरित करता है और वृद्धि को प्रेरित करता है ताकि पौधे जो है वो लंबे होते हैं। साइटोकाइनिन एक, एक और हार्मोन है जो सेल डिवीजन को बढ़ावा देता है और ये फलों एवं बीजों में ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। एक और हार्मोन की बात करते हैं, ये एथिलीन गैस के रूप में रहती है।
आपने एक कहावत सुनी होगी कि खरबूजा को देखकर खरबूजा जो है वो रंग बदलता है। तो ये कहावत बिल्कुल सही भी है कि ये ये होता क्यों है? असल में पौधे जब पकने वाले रहते हैं, इनमें एथिलीन गैस रहती है, जिसके कारण ये जो आपने देखा होगा कि प्रायः जो फल होते हैं वो हरे रंग के होते हैं, लेकिन जब वो पकने लग जाते हैं तो दूसरे कलर में और मीठे वस्तु में बदल जाते हैं। तो एथिलीन गैस रहती है जो इनको फलों को पकाने में सहायक होती है। आजकल इस एथिलीन गैस का जो है औद्योगिक पैमाने पर इसका उपयोग किया जाता है। तो जैसे कुछ फल हैं, टमाटर, आम है, एप्पल है या पियर है, तो ये कच्चे ही इनको तोड़ लिया जाता है, एक कमरे में बंद कर दिया जाता है और एथिलीन गैस यदि वहाँ छोड़ दी जाती है तो ये पकने लग जाते हैं। ये गैस निकलती भी है जो दूसरे फल को पकाने में सहायक होती है। तो ये एथिलीन गैस के कारण ही पकने लग जाते हैं। और आपने देखा होगा कि फूलों पर जो है तितलियां और कीड़े मंडराते रहते हैं। इसका भी एक रीज़न है कि जो फूल का जो स्त्री केसर या कार्पेल होता है, जिसके स्टिग्मा पर मतलब कुछ विशेष रासायनिक पदार्थ होता है जो पराग कणों को अट्रैक्ट करता है, आकर्षित करता है, हाँ, ताकि आगे जो है फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस हो और फल और बीज का निर्माण हो। तो इस रस से अट्रैक्ट होकर पराग कण आते हैं, अट्रैक्ट तितलियां और जो कीड़े जो लाते हैं, जो पॉलिनेशन की प्रोसेस होती है। इसके बाद पराग नलिकाएं इसके अंदर में बनती हैं और फिर बीजांड तक पहुंचती हैं और फिर आगे जो है फल और बीज बनने की प्रक्रिया जो है वो प्रारंभ होती है। एक और हार्मोन की बात करते हैं, एब्सिसिक एसिड है। अब ये जो है वृद्धि का दमन करने वाला या वृद्धि को रोकने वाला हार्मोन है। जैसे हमने जंतुओं में भी देखा था, फीडबैक कंट्रोल में भी हमने देखा था कि हार्मोन जो है कुछ रोकने वाले रहते हैं, यानी जब ज़रूरत नहीं है तो उसको रोका जाता है। तो यहाँ एक ऐसा हार्मोन है कि जितनी यदि लंबाई कंप्लीट हो गई तो अब उसको रोक दिया जाता है कि आगे की लंबाई ना हो। तो ये एब्सिसिक एसिड काम करता है। इसका काम एक और भी है, पत्तियों का मुरझाना जो होता है, यानी पत्तियां विलगित होती हैं, येलो कलर की हो जाती है, आपको मालूम है, विलगित हो जाती है, अलग हो जाती हैं। तो ये भी इस हार्मोन के प्रभाव के कारण होता है। एक और हम विशिष्ट बात को समझने का प्रयास करते हैं कि दक्षिण अमेरिका के घास के मैदान ऐसी जगह है जहाँ पर पानी की बहुत ज़्यादा कमी पाई जाती है। तो वहाँ पर हमारे जैसे इंडिया में आपने आसपास कई जगहों में बबूल का पौधा देखा होगा, ऐसे ही बबूल के पौधे, ऐसा ही पौधा वहाँ पर पाया जाता है।
इन पेड़ों के पौधों की पत्तियों को खाकर वहाँ के जीव जो हैं वो जीवित रहते हैं, जो शाकाहारी होते हैं। अब इन पौधों की पत्तियों में टेनिन नाम का एक पदार्थ पाया जाता है, जिस पदार्थ को खाने से जीवों पर कोई असर नहीं होता है। लेकिन एक समय ऐसा आया, अचानक जो है ये सारे जीव जो उन पत्तियों को खा रहे थे वो खत्म होने लग गए, मरने लग गए। तो जब उन जीवों का परीक्षण किया गया तब देखा गया कि उनके शरीर में जो है टेनिन की मात्रा बहुत ज़्यादा है, जो उनकी मृत्यु का ही कारण बन गई। अब वैज्ञानिकों ने ये पता लगाया या फिर अध्ययन आगे किया कि पेड़ों की पत्तियों में भी टेनिन की मात्रा को देखा तो बहुत ज़्यादा मात्रा थी। तो पहले तो इसमें मात्रा कम पाई जाती थी, लेकिन वहाँ के सारे पेड़ों में ये टेनिन की मात्रा ज़्यादा कैसे उसका प्रोडक्शन होने लग गया। तो बाद में फिर इस अध्ययन के द्वारा पता चला कि वहाँ पर एथिलीन गैस जो है बहुत ज़्यादा, मतलब सामान्य से ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है। अभी हमने बताया ना कि एथिलीन गैस क्या होती है, वो फैल जाती है। तो एथिलीन गैस के जरिए ये सूचनाएँ पौधों में एक से दूसरे तक पहुँची, जिसके कारण सारे पौधों की पत्तियों में टेनिन की मात्रा जो है वो ज़्यादा हो गई। इन्होंने अपने आप को तो बचा लिया, क्योंकि हर कोई जीव जो है अपने आप को पहले बचाने की कोशिश करता है। तो पौधों ने भी यही किया कि अपने आप को बचाने की कवायद में उनमें टेनिन की मात्रा ज़्यादा हो गई, जिसको खाने से जो शाकाहारी जीव थे वो ख़त्म हो गए। तो इस तरीके से हमने अभी देखा कि कैसे जीवों में या पौधों में या मनुष्यों में संचार व्यवस्था कैसे होती है, या कंट्रोल किस तरीके से होता है, या सूचनाओं का आवागमन किस तरीके से होता है। अभी हमने पौधों में बात की, जैसे हार्मोन्स के द्वारा, रसायन के द्वारा होता है। तो बच्चों इस तरीके से हमने देखा कि पौधे और जंतुओं में किस तरीके से ये शरीर के संचालन करने के लिए व्यवस्थाएं पाई जाती हैं, रासायनिक पदार्थ हैं और तंत्रिका कोशिकाएं जंतु में पाई जाती हैं, जो शरीर का नियंत्रण एवं समन्वय बहुत ही अच्छे ढंग से करती हैं, ताकि शरीर के जो सारी जैविक प्रक्रियाएं हैं बहुत बेहतरीन ढंग से, समन्वित ढंग से वो चलें। अभी जैसे हमने बात की ना कि कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन होता है, कंट्रोल भी हो रहा है, कोऑर्डिनेशन भी हो रहा है, एक अंग का दूसरे अंग से समन्वय भी हो रहा है। हमने जैसे जंतु में बात की थी ना, एक प्रक्रिया चल रही है, दूसरी प्रक्रिया रुक जा रही है। भोजन ले रहे हैं तो एक पल के लिए सांस लेने की प्रक्रिया रुक जा रही है, या कैसे वो हार्मोन सीक्रेट हो रहे हैं, ज़रूरत के हिसाब से सीक्रेट हो रहे हैं, वातावरण यदि परिवर्तन हो जा रहा है तो सीक्रेट हो रहे हैं, कम या ज़्यादा कैसे होना है, किन परिस्थितियों में ये होना है, तो ये सारा कंट्रोल जो है जंतु में हमने देखा ब्रेन के द्वारा होता है, और पौधों में भी हमने देखा कि कुछ ऐसे प्लांट हार्मोन हैं जो ऐसी सूचनाओं का आवागमन करते हैं।
तो इस तरीके से बच्चों इस क्लास के ये कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। इससे जो है बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस आते हैं जो बहुत अच्छी तरह से समझने के लायक हैं, जिसमें आपने समझा ब्रेन का स्ट्रक्चर समझा, न्यूरॉन सेल का स्ट्रक्चर समझा, रिफ्लेक्स एक्शन को समझा और प्लांट हार्मोन को समझा, एंड ह्यूमन बीइंग में हार्मोन्स को समझा, उनके फंक्शन को समझा। तो ये बहुत अच्छा चैप्टर है और इसको बहुत अच्छे से आप और भी बार-बार देख के समझने का प्रयास करेंगे।